गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बच्चों, आज की वर्चुअल क्लास में मैं आपको Sanskrit पाठ सात प्रहेलिकाएं पढ़ाने जा रही हूँ। इससे पहले आपको वर्चुअल क्लास में मैंने शब्दों के अर्थ करवाए हुए थे, शब्दार्थ करवाए हुए थे, जिनको आपने याद कर लिया होगा और कॉपी पर लिखा भी होगा। तो अब है आपकी प्रहेलिकाएं, जिसको हिंदी में कहते हैं पहेलियां। तो पहले आपकी प्रहेलिका है, न तस्य आदि न तस्य अंतः मध्ये या तस्य तिष्ठति, तव अपि अस्ति मम अपि अस्ति, यदि जानासि तद्वत्। न यानी व्यंजन या वर्ण, तस्य उसके आदि यानी आरंभ में है, न उसके आरंभ में है, न तस्य अंतः न उसके अंत में है, मध्ये या तस्य तिष्ठति बीच में या उसके बैठा है या ठहरा हुआ है या उसके बीच में या है। तव अपि अस्ति तुम्हारे भी है, मम अपि अस्ति मेरे भी है, यदि जानासि अगर जानते हो, तद्वत तो बताओ। तो न आरंभ में, बीच में या और न अंत में, तो हुआ नयन। नयन मीन्स आंख, आंख तुम्हारे भी है, आंख मेरे भी है। तो इस पहेली का उत्तर हुआ नयन। दूसरी प्रहेलिका है अपदो दूरगामी च। अपदा का मतलब है बिना पैरों के, और चा मीन्स और, तो चा ये बाद में लगा हुआ है लेकिन यहाँ पर और आएगा, यानी बिना पैरों के है और दूर जाता है, जाता है या जाती है। साक्षरा पढ़ी लिखी है, न चा पंडित, अब ये चा का यहाँ पर आएगा और पंडित नहीं है। अमुखः बिना मुख के है, स्फुट वक्ता चा बिना मुख के है और स्पष्ट बोलती है या बोलता है। यह जानाति जो जानता है, सह पंडिता वह विद्वान है या बुद्धिमान है। तो ये देखिए आपके सामने चित्र बना हुआ है जो है पत्रम, हिंदी में इसको चिट्ठी कहा जाता है। तो चिट्ठी बिना पैरों के दूर जाती है, पढ़ी लिखी है लेकिन विद्वान या बुद्धिमान इसमें दिया गया नहीं है, विद्वान नहीं है। अमुख है यानी बिना मुख के है लेकिन स्पष्ट बोलती है, और इसलिए इस पहेली का उत्तर है पत्रम। धरायाय ऊपरी अधय अपि बस्ती, धरायाय षष्ठी विभक्ति है, धरा के ऊपर, अधय नीचे, अपि मीन्स भी, बसती रहता है, धरा के ऊपर रहता है और नीचे भी रहता है। धूमा, धूमा यानी धुआं, भूत्वा धुआँ होकर, यानी जो बाष्प है ना, धुआँ होकर गगने आकाश में इतस्ततः भ्रमती, इधर उधर घूमता है। यानी जो पानी है, वो जल है जो, वो पृथ्वी के ऊपर भी रहता पृथ्वी के ऊपर भी रहता है और नीचे भी रहता है। और बाष्प बन के, बाष्प बन के आकाश में इधर उधर घूमता है, यानी धुआँ होकर आकाश में इधर उधर घूमता है। तो इस पहेली का उत्तर है जलम। तो बच्चों, ये आपको पहेली का पढ़नी है, यही आपका गृह कार्य है। धन्यवाद।